हेलो एवरिवन एक बार फिर से नर्सिंग एजूकेशन के इस यूटूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का मैं बहुत पहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे CRPF जो आपका सब इस्पेक्टर स्टाप नर्स का एक्जाम होना है उसके लिए PST और पीटी दोनों होने वाला है तो उसके लिए आपके लिए एक न्यू अपडेट आई है CRPF की और से तो उस अपडेट को जानेंगी क्या है वो अपडेट किस तरीके से वहां की रूल रेगुलेशन को आपको फॉलो करना होगा तो बिलकुल विद्ध हिंदी लेंगवेज में आपको एक्स्प्लेनेशन के साथ इस वीडियो में डिसकेशन करेंगी कौन से रूल है आपके लिए तो यहां पर वीडियो के एंट तक जरूर बने रहें साथ ही साथ इस वीडियो को यह आपको लगता है कि हैल्फुल है तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाईज इसका जो है नोटिफिकेशन है वो आपको सियार केपका सब पचीस च्छे दोजार वीज को यहां पर जारी हुआ था तो उसके लिए आपके पीएस्टी और पीएटी के लिए एड़िट कार्ड वो आ रहे हैं लगातार 14 तारिक से आपक होगा एक्जाम जो जिसकी डेट पहले थी बारा दोजार वीस इसको अगे बढ़ा दिया गया है कि जब भी आपका यह पीएस्टी और पीटी होगा उसके बाद में एक्जाम की डेट डेक्लियर कर दी जाएगी तो यहां पर आपका जो है जो है अभी फिलाज जो पॉइंट बात करेंगे टोटल 21 इंस्ट्रेक्शन यहां पर CRPF के और दिये गए हैं और CRPF की इंस्ट्रेक्शन आपको जरूर फॉलो करना होगा क्योंकि यहां पर जो है आर्मी या फिर जो भी आपकी सेना होती है उसके लिए जो रूल रेगूलेशन है उनको जरूरी आ सबसे पहले यहां पर मास्क पैन की जाना है यह ध्यान में रखना है सेकेंड आपका जो पॉइंट है वह है ऑल केंडिडेट्स शुट डाउनलोड दा आरोगी से तू एप जब भी आप वहां जाए तो अपने मोबाइल में यह अप्लिकेशन जरूर डाउनलोड करें यह भ आपको पास में रखना होगा और हाथ आपको टाइम टू ट्राइब वहां पर सेनिटाइज हैंड करने होगे तीक है नेक्स आपका फॉर्थ नमबर पर पॉइंट है वह है मैंटेनिंग ए मिनिममम डिस्टेंस ऑफ टू मिटर आपको जो भार सरकार की गाइड लानिंग के अकोडिंग जो आपका टू मेंटर का डिसंस है वह आपको वहां पर सोचिल डिस्टेंस नी मैंटेन रखना होगा नेक्स आपका फाइव नमबर पर जो पॉइंट है वह बोडी टेंप्रेशर विली चेक्ट बिपर एंट्री आप सभी कैंडिएट वहां पर जब एंट्री क के लिए था इस्पेशली अब प्ट और दोनों के लिए क्या क्या इंस्टे रखे हैं वह अपन बात कर लेते हैं तो च्छ नंबर पर पर प्रकार आपको किसी भी प्रकार नई पैसे करवा देंगी तो यहां पर बिल्कुल CRPF की और से मना है और आपको लगता है आपको कोई कहते है ऐसे तो यहां पर CRPF का जो पुलीस कंट्रोल रूम में वहां पर आप जाकर करा सकते हैं यह आपको यह बोल रहा है ठीक है तो यह आपको तो next point है seven point कि the admit card to appear for the physical standard test physical efficiency test is purely provisional आपका admit card है वो only only PST and PT के लिए गया और वहाँ पर आपको साथ में ले जाना होगा next है eight number point if at any stage it is found that a candidate does not fulfill any of eligibility condition तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि आपकी जो completely physically आपको जो है जैसे की weight height है just है वो आई दिया आप completely eligible है तो ही यहाँ पर जाए अन्यता वहाँ पर आपको यह दिया फुल्फिल नहीं होंगे तो यहाँ पर PET से पहले ही आपको यहाँ पर PST में निकाल सकते हैं यह जहान लगना है आप जब आपका advertisement निकाला गया था उस ताहिम इसमें फूरी आपकी fulfillment वहाँ पर जो है completely बताई कहीं थी तो वहाँ पर आप चेक कर सकते हैं ठीक है क्या क्राइटेरिया था उनका वह आप चेक कर सकते हैं नाइक्स पॉइंट है नाइन नंबर पर इट इस कंपल सरी टू बिंग एड्मिट कार्ड फॉर दा फिजिकल स्टेंडर टेस्ट फिजिकल एफिशेंसी टेस्ट कैंडिडेट विल बी प्रमिटेट टू एप पिस्टी पीटी सेंट्र एजन आप अपना एड्मिट कार्ड वह आपका जहां पर सेंटर आया वहां पर ही ले जाए अन्यता आते हैं कि दूसरे सेंटर पर जाएं तो ऐसा नहीं हो सकता आपका जो एड्मिट कार्ड आया वहां पर ही यहां पर पीस्टी पीटी के लिए आप जा सकते हैं नेक्स टैंथ नंबर पे तन नमपर अपका पॉइंट था कि चैनिडिट शुड ब्रिंग एनी ओप दा यह और है यह अधार काड़ है आई-टार फिर वोटर अई-डी काड़ यह पर जो भी उरिजिन डूकुमेंट जो आपको साथ में लेख जाना हुगा 11 पर पोइंट है Candidate reporting for PST-PAT are advised to ensure that they are fully eligible and fulfilled prescribed PST-PAT standard तो यहां पर यह point यह कह रहा कि जब हमने 18 से 24 जुलाई का जो news employment newspaper में आपको news publish की ती तो उसके according यह आप लोग यहां पर eligible है तो यहां पर आप पहुंच सकते हैं. Next 12 number point है, candidate are advised not to carry valuable item with them like mobile phone जैसे कि आपके mobile phone है, cell phone आपके पास यह दी available है तो यहां पर जो है not carry आपको यहां पर allow नहीं किया गया है, examiner center के अंदर ठीके, next आपका 13 number का point है, left thumb impression of the candidate will be taken during PST-PAT, आपके जब PST-PAT होगा उसके दोरान left thumb impression होगा तो यहां पर किसी भी परकार की आप nail है जो आपको clean रखना होगा, किसी भी परकार का यहां पर आपको जो है nail pen नहीं करना होगा, next आपको 14 number पर point है, no journey fare is admissible, आपको किसी भी परकार का वहां पर जर्नी जो है, आपको किसी भी परकार का पैसा यहां पर जर्नी के लिए पैसा आपको खुद का यहां पर जो है ले जाना होगा, यहां पर CRPF की और से कुछ भी यहां पर नहीं दिया जाएगा, next 16 number पर जो point है, वो है the candidate appearing in PST, PET must bring for latest password size, आपको अभी latest के 4 password size photo वो आपको साथ में लेके जाना है, 17 number पर point है कि pregnancy at the time of PST, PET will be disqualification and candidate of pregnant female will be reject, आपको पहले ही notification में इसमें aware कर दिया है कि pregnancy के द्वरान किसी भी female pregnant है, तो वहां पर इसको अलाव नहीं किया जाएगा, जिसको disqualification में include किया गया है, next 18 number पर point है, the ex-service man will have to appear in PET, PST stage for recording measurement of height, chest and weight only, इसमें जो ex-service man के candidate है, जिनका PST होगा only, PET नहीं होगा, PST में क्या होगा, weight height गिरा होगा, document backerification होगा, then PET में जो आपका long jump है, running है, वो सारे इसमें PET में होगा, तो यहां पर ex-service man के candidate को PET में include नहीं करेंगे, only PST clear करना होगा, next OBC के candidate है, वो आपका OBC certificate साथ में जरूर लेके जाए, 19 number के इसमें दे रखा है, तेन साल से पुराना यहां पर आपका जो है, नहीं होना चाहिए, next आपका 20 number पर point दे रखा है, कि किसी भी प्रकार की आपको injury होती है, आने जाने time, तो वो यहां पर CRP, या फिर during running आप गिर जाते हैं, तो भी यहां पर CRP की और से कोई जिम्मेदारी नहीं है, वो आपकी swim की जिम्मेदारी होने है, next आपका 21 पर point है, candidate are advised to not use, perform enhanced drug, आप जब PT, फिजिकल, जो आप जब long jump या फिर आप running करते हैं, उसके दोरान किसी भी प्रकार की drug आपको use नहीं करने हैं, यदि आप drug use करते हैं, तो वहाँ पर आपकी जिम्मेदारी है, और आपको वहाँ पर निकाल दिया जा सकता, या फिर आपके उपर कुछ legal action भी वह कर सकते हैं, तो मैं आसा करता हूँ, यह आपको 21 पूरे इंस्टेक्शन से, CRP of Pure से जो आपको यदि आपने ये वीडियो देखा, तो बहुत ही आपके लिए helpful होगे, आप किसी भी परकार की इसमें कमी वहाँ पर नहीं ले जाएं, सारे document या फिर सारे आपका जो qualification है, वह आपको पता करने के बाद भी वहाँ पर जाना है, तो यहाँ पर मैं आसा करता हूँ वीडियो पसंद आयोगा, पसंद आया इस वीडियो को जएदा से जएदा like, share, subscribe कीजिए, मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी friends स्वास्त लेजिए, मस देजिए, thank you.